आज हम बनाए हैं बहुत ही tasty momos ki chatni. ये सीक्रेट तरीका आपको हलवाई भी नहीं बताएँगे, जो कि हम आपको बताने जा रहे हैं और बना के दिखाने जा रहे हैं। जय श्री कृष्णा दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल Anshuman ki rasoi में स्वागत है। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मेरे इस वीडियो को आप फुल एंड तक वॉच करिएगा। तो चलिए हम momos ki chatni कैसे बनाते हैं ये वीडियो हम आपको दिखाते हैं। तो momos ki chatni बनाने के लिए हम एक पुती लहसुन के छिलके उतार कर रख लिए हैं और दो चार हरी मिर्च लिए, दो चार हम लाल मिर्च लिए हैं और चार टमाटर है, थोड़ा सा इसमें हम धनिया की पत्ती लिए हैं। तो हम अब टमाटर को धो के रख लिए हैं, इसे एक अलग बर्तन में कट कर लेते हैं। तो आपको टमाटर को बारीक बारीक चॉप कर लेना है और या आप चाहें तो थोड़ा बड़ा भी कट कर सकते हैं, जैसा भी चाहें आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। और अगर आप इस तरीके से momos ki chatni बनाते हैं तो आपकी चटनी बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल नेचुरल तरीके से सेहत के लिए भी अच्छी चटनी बनके तैयार होगी। तो इस तरीके से देखिए हम सारा टमाटर कट करके रख लिए हैं। और अब हम गैस पर रखेंगे कढ़ाई। तो कढ़ाई हमारी अच्छे से गर्म हो गई है, इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। तो हमारे पास सरसों का तेल नहीं था, हम इसमें मूंगफली का तेल ऐड किए हैं। और तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें हम आधा चम्मच डालेंगे जीरा। जीरा जो है बहुत ही अच्छा होता है हमारी सेहत के लिए। और लहसुन को, हरे मिर्च को हम बारीक बारीक कट कर लेते हैं। और देखिए तेल गर्म है तो जीरा हमारा अच्छे से चटकने लगा है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे कटे हुए लहसुन को। लहसुन को तो हम ऐसे ही डाल देंगे क्योंकि इसे हमें मिक्सी जार में ग्राइंड करना है। और मिर्च को हम थोड़ा सा छोटा छोटा कट कर लिए हैं क्योंकि तेल में जाने के बाद ये फटकता है। तो जब बहुत ज़्यादा तेल गर्म हो तो आप थोड़ा सा गैस को लो टू मीडियम फ्लेम कर लें, नहीं तो तेल में गर्म में ये मिर्च जो है बहुत तेज़ से फटकने लगता है। और देखिए इस तरीके से हल्का सा हमें इसे गोल्डन कर लेना है। और अब हम चॉप किए हुए टमाटर को डाल के पका लेते हैं। तो आपको इसे इसमें डाल के अच्छे से पका लेना है। अगर आप खट्टी मीठी खाना कर चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा आप मीठा डाल दीजिए, लेकिन मैं बिल्कुल सिंपल।
धनिया भी आप इसी समय इसी में पका लें। और अगर आपको इस तरीके से कलरफुल दिखाना है तो आप धनिया को स्किप कर लें, लेकिन घर के खाने के लिए आप धनिया का प्रयोग ज़रूर करें, क्योंकि धनिया से कलर डिम हो जाता है।
तो आप क्या करें कि इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएँ ताकि आपका टमाटर अच्छे से गल जाए। और बीच-बीच में आपको इसे चलाते रहना है। तो एक दो मिनट के बाद हम फिर से देखिए इसे ओपन करके चलाते हैं। जब हमारा टमाटर अच्छे से पक जाएगा तभी हमें गैस को बंद करना है। तो इस तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे और हमारा टमाटर लगभग पक चुका है।
तो अब हम थोड़ा सा जब टमाटर गल जाए तभी आपको नमक डालना है। तो टमाटर हमारा गल चुका है तो इससे आपको नमक की मात्रा को बराबर से पता चलेगा। तो ये देखिए, हम इसमें नमक को डाल के चला देते हैं और अब हम गैस को बंद कर देते हैं। और पके हुए टमाटर को एक बड़े थाली या प्लेट में हम बाहर निकाल के इसे हम ठंडा कर लेते हैं। आप चाहे तो फ़ैन के नीचे रख दीजिए या आप ऐसे ही इसे आप छोड़ दें ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए, क्योंकि ठंडा होने के बाद ही इसे हमें मिक्सी जार में ग्राइंड करना है। तो दोस्तों, जब भी आप अपने घर में मोमोज़ बनाते हैं तो आप इस तरीके से यूनिक सा और बहुत ही टेस्टी टमाटर की चटनी अपने आप से बना सकते हैं और मेहमान भी आपकी तारीफ़ करेंगे। तो ये देखिए, ठंडा करके इसे हम मिक्सी जार में रख लिए हैं। तो इस तरीके से हम इसे मिक्सी जार में रख लेते हैं और अब हम एक मिनट तक इसे मिक्सी में अच्छे से चला करके पीस लेते हैं। टमाटर हमारा पहले से ही अच्छे से गल चुका है, बस आपको थोड़ा सा इसे मिक्सी जार में घुमाना है ताकि इसका बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बन जाए। तो ये देखिए हमारा मोमोज़ का चटनी बनके रेडी हो गया है। अब इसे एक अलग बाउल में हम निकाल लेते हैं। जब भी आपको मेहमान को देना है, आप इस तरीके से चटनी बनाइए और मोमोज बना के उसे आप सजा के मेहमान को दें और ख़ुद खाएँ, अपने परिवार वालों को खिलाइए। और बहुत ही टेस्टी हमारी ये देखिए momos ki chatni बनके तैयार हो गई है। तो दोस्तों, अगर ये हमारी momos ki chatni का वीडियो आपको अगर पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो लीजिए चटपटी सी momos ki chatni अब आप अपने घरों में अपने ही हाथों से बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी आपकी चटनी बनके तैयार होगी। इसी के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं। धन्यवाद।